Hello friends, welcome to our YouTube channel. दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको एक ऐसा डिज़ाइन सिखाऊंगा जिसे आप बाजू में, पैंट की मोहरी में, सूट के घेरे में कहीं पर भी इस डिज़ाइन को बना सकते हो और इस डिज़ाइन को बनाना बहुत ही आसान है। और दोस्तों साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता देना चाहता हूँ, अगर आप सिलाई का शौक़ रखते हो, घर बैठ के सिलाई सीखना चाहते हो तो आप हमारा ऑनलाइन स्टिचिंग कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हो। स्क्रीन के ऊपर आपको दो नंबर दिखाई दे रहे होंगे, इन नंबर पर कॉल करके आप पूरे कोर्स की डिटेल्स ले सकते हो। तो दोस्तों अब शुरू करते हैं आज की वीडियो और सीख लेते हैं कुछ नया। तो दोस्तों ये जो डिज़ाइन है, ये डिज़ाइन मैं बनाने जा रहा हूँ बाजू में। बाजू की कटिंग मैंने ऑलरेडी कर रखी है, आप ये देख सकते हो। और दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आपको बनाने पड़ेंगे स्टेप्स। स्टेप्स बहुत आसान तरीके से बन जाते हैं। जैसे हम डोरी बनाते हैं, डोरी में हम कपड़ा उरेब लेते हैं, लेकिन स्टेप बनाने के लिए सीधा ही कपड़ा आपको लेना है। इस स्टेप की जो चौड़ाई रखनी है आपको, ये देखिए मैंने लगभग ये डेढ़ इंच के करीब ले रखी है। ये देखिए मैं आपको नाप के दिखाता हूँ, लगभग डेढ़ इंच चौड़ा आपको स्टेप लेना है। इसे आपने इस प्रकार से फोल्ड करना है और यहाँ पर आपको इस प्रकार से सिलाई लगानी है। सीधी सिलाई लगाने के बाद इसे आप जो बड़ी सुई होती है, बड़ी सुई से इसको आप सीधा करेंगे। ये सारा का सारा प्रोसीजर मैं आपको बता देता हूँ। पहले इसमें मैं सिलाई लगा लेता हूँ, फिर मैं आपको सीधा करके दिखाता हूँ। तो दोस्तों सिलाई लगाने के बाद बहुत आसान तरीके से आप इसे सीधा कर सकते हो। ये देखिए आपको बड़ी सुई लेनी है, बड़ी सुई में चार लड़ का धागा डालने के बाद नीचे एक गांठ लगा लें और ये देखिए इस तरह से एक बार सुई को दोबारा इसमें डालें और पीछे वाले छोर से इसको आपने सुई को धकेलना है और आगे वाले छोर से इसको इस प्रकार से निकालना है और आपका जो स्टेप है बहुत आसान तरीके से सीधा हो जाएगा। तो दोस्तों ये देखिए इस तरह से स्टेप हमारा बन चुका है। इस तरह से आपको एक दो स्टेप और बना लेने हैं लंबे लंबे और उसके बाद मैं आपको आगे का प्रोसीजर बताता हूँ। तो दोस्तों स्टेप्स को बनाने के बाद आपने स्टेप के छोटे छोटे टुकड़े कर लेने। ये टुकड़े आपको कितने करने हैं उसके लिए मैं आपको बताता हूँ। ये देखिए आपको लेना एक पेपर, आप अखबार ले सकते हो, अखबार नहीं तो प्लेन पेपर ले सकते हो। ये जो पेपर है आपको दोस्तों इसकी जो चौड़ाई रखनी है वो रखनी है तीन इंच, ठीक है, और लंबाई इसकी आपको रखनी है जितनी बाजू की आपकी आगे से टोटल गोलाई है। अब आपको करना क्या है, बिल्कुल सेंटर में आपको ये देखिए मैंने एक चौक से ये जो है एक निशान लगा रखा है, बिल्कुल सेंटर में चौक हो या फिर पेन हो आपके पास, बिल्कुल सेंटर में आपको इस प्रकार से एक निशान लगाना है। इसके बाद आपको क्या करना है, ये जो आपने स्टेप्स काटे हैं इन स्टेप्स को आपने इस प्रकार से रखना है बिल्कुल पास में। देखिए एक स्टेप यहाँ पर, एक स्टेप इसके बिल्कुल टच में करते हुए इस प्रकार से आपको रखना है और बिल्कुल सेंटर में सीधी सिलाई आपको लगानी है। तो दोस्तों स्टेप्स देखिए इस प्रकार से आपको लगाना है, जैसे इसमें मैं लगा रहा हूँ बिल्कुल पास में, बिल्कुल भी गैप नहीं देना, बिल्कुल टच में रखते हुए इनको आपने सीधी सीधी सिलाई लगानी है।
तो दोस्तों देखिए एक सिलाई तो मैंने पूरी लगा दी है। अब इसके ऊपर आपको एक सिलाई और लगानी है, इससे क्या है इसको मजबूती मिल जाएगी। अब ये सिलाई लगाने के बाद जो भी आपके जो एक्स्ट्रा ये दिख रहे हैं ना आपको, इनको आप बिल्कुल बराबर कट कर लें। ये देखें इस प्रकार से। अब फ्रेंड्स आगे का जो प्रोसीजर है बहुत ही आसान है। ये देखिए अब आपको ये देखिए पहला स्टेप उठाना है ये वाला। इस स्टेप को उठाते हुए आपने ये देखिए बिल्कुल इसके बराबर है ना ये, इसको फोल्ड करते हुए आपने यहाँ पर सिलाई लगानी है इस प्रकार से, बिल्कुल सीधी। इसको फोल्ड कर लिया और ये सिलाई लगा दी। और दूसरा वाला स्टेप है ना ये वाला, इसको आपने इधर की तरफ सरका लेना है, ठीक है। इस पर अभी सिलाई नहीं लगानी। फिर एक को छोड़ते हुए दूसरे पे पकड़े इसको और यहाँ पर इसको सिलाई लगा दें इस प्रकार से। देखें इसी प्रकार से अब एक को छोड़ दें, फिर दूसरे को उठा लें और इसे बिल्कुल बराबर रखते हुए सिलाई लगाएं। अब फिर एक को छोड़ें, दूसरे को उठाएं, बिल्कुल बराबर इसके ऊपर आपने सिलाई इस प्रकार से लगानी है। फिर एक को छोड़ना है आपको, दूसरे को उठाना है और इस क्रम को आपने जारी रखना है। और इसका जो लुक है कुछ आपको इस प्रकार से नज़र आएगा। ये देखिए अब ये जो मैंने छोड़े हैं ना दोस्तों ये वाले, इनको आपने इस तरह फोल्ड करते हुए इसके ऊपर सिलाई लगा लेनी है और ये एक अलग दिशा में दोनों के दोनों जो स्टेप बन जाएंगे। ये देखिए इस प्रकार से इसका जो है लुक आएगा। तो इस पूरे डिज़ाइन को आप पहले कंप्लीट कर लें। ये देखिए ये बीच में स्पेस खाली रहेगा और इस प्रकार से पूरी सिलाई आपको लगा लेनी है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो इस प्रकार से जो है हमारा डिज़ाइन आप, आपको नज़र आ रहा होगा। अब इस डिज़ाइन को पहले कंप्लीट कर लेते हैं, पूरी सिलाई लगा लेता हूँ, उसके बाद फिर आगे का प्रोसीजर मैं आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों इतना डिज़ाइन कंप्लीट करने के बाद अब आपको एक पट्टी लेनी है, दो ढाई इंच चौड़ी एक पट्टी ले लें। इस पट्टी को इसके नीचे आपने इस प्रकार से रखना है और यहाँ से आपको सिलाई लगानी है, देखें इस तरह से। ये सिलाई लगाने के बाद दोस्तों अब ये जो पट्टी है, अब इस पट्टी को आपने इस प्रकार से फोल्ड करना है। ये देखें इसके ऊपर रखते हुए ऐसे कैसे यहाँ पर सिलाई लगा दें।
तो दोस्तों बाजू के आगे मैंने इस प्रकार से ये पट्टी लगा दी है। पट्टी लगाने के बाद अब आपको क्या करना है, बाजू को उठाना है। ये बाजू का उल्टा हिस्सा जो निशान लगा रखा है, बाजू को रखना है आपने इस प्रकार से सीधा, ठीक है। और इस पट्टी को यानी ये जो डिज़ाइन बनाया है इसको आपने रखना है इसके ऊपर इस प्रकार से। यहाँ से जो डिस्टेंस है लगभग आपको एक इंच की दूरी रखनी है, ये देखिए। और इसको आपने इस प्रकार से लगाना है, ये देखिए। इसको पहले यहाँ से फोल्ड करें एक बार, ठीक है, और उसके बाद इसे आप इस प्रकार से फोल्ड करें। इससे क्या है कि दोस्तों इस तरह से आप सिलाई लगाओगे तो नीचे बिल्कुल भी कोई धागे वगैरह एक्स्ट्रा आपको नज़र नहीं आएंगे। देखें ये सिलाई लगाने के बाद ये देखिए बाजू का डिज़ाइन आपको कुछ इस प्रकार से नज़र आएगा और नीचे भी इसमें एक भी धागा आपको नज़र नहीं आएगा। इसके बाद दोस्तों आप इसके ऊपर थोड़ा सा नाखून से इस प्रकार से प्रेस कर लें और प्रेस करने के बाद दोस्तों अब इसके अंदर आपको क्या करना है, और ज़्यादा क्रिएटिविटी करनी है। उसके लिए फ्रेंड्स इसमें मैं लगाऊंगा देखिए ये वाली लेस। अब इस लेस को कैसे लगाना है, सबसे पहले आपको क्या करना है, ऊपर जो इसमें लेस में जो ये कलर वाइट है तो वाइट कलर का धागा ऊपर हम लगाते हैं। तो दोस्तों ये देखिए इस ये जो लेस है, लेस आप अपनी चॉइस की कोई सी भी लगा सकते हो। ये देखिए इस लेस को मैं यहाँ पर रखूँगा और केवल एक सिलाई में ही ये लेस लग जाएगी। ये देखें दोस्तों लेस लगाने के बाद अब आपको क्या करना है, ये जो नीचे पेपर है ना ये वाला, इस पेपर को आप इस प्रकार से हटा सकते हो। ये देखिए बहुत आसानी से पेपर आपका हट जाएगा, कोई भी इसमें दिक्कत नहीं आएगी। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो बाजू का डिज़ाइन मैंने कंप्लीट कर लिया है। इसमें ऊपर नीचे दोनों तरफ मैंने लेस लगा ली है। और दोस्तों बस एक चीज़ आपको याद रखनी, जब भी आप ये डिज़ाइन बनाओ तो जो भी आप पैंट में बना रहे हो या बाजू में बना रहे हो तो आपको जितना भी बड़ा आप ये डिज़ाइन बना रहे हो, जैसे कि आपको पता है कि ये जो डिज़ाइन बनाने में तीन इंच हमने एक्स्ट्रा लिया है तो आपको तीन इंच लंबाई कम रखनी है, चाहे पैंट हो या फिर आपकी ये स्लीव्स हो। तो इस प्रकार से दोस्तों डिज़ाइन हमारा कंप्लीट हो चुका है। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.